तो लगतार इस्रेल पर हमले हो रहे हैं, सिर्फ हिजबुला यह हमले नहीं कर रहा है, बलकि इस बार चार तरफ से इस्रेल पर हमले हो रहे हैं, यह हमले कहां कहां से हो रहे हैं, एक बार इस्रेल हमला करता है, फिर हिजबुला की तरफ से हमला होता है, और आप तो चोतरफा ह हमले हो रहे हैं कौन-कौन इस हमले वे शामिल है इसरेल किस तरह सिन का जवाब दे रहा है बाच्चित करने के लिए मयंक मेरे साथ चुड़गाए है मयंक अब बताया जा रहा है कि सिर्फ हेजबुल्ला की ही मडा जाहर है बता कर है उतर इसरेल पर लेवनन से हीजबुल्ला की डि़ा के अबड़या है अब अगर अब व्याजबुल्ला की अट्यक показывा मिससाथैर गाजआ सन्ट्रल इसरायल की बतागाए ह हुआ है तो जन्न-वार्मास हमले राहा है है अगर हम दक्षनी बात करें हमेने तो लाल सागरसे हुटी है उसने भी अग्राषए भी रौकेट इसरेल tief करें बात करें लाल सागर से हुट ती गया निजाना बना रहा हैूँ तो अप धिखिए ये पहला मुखा है इसरेल मानो चारो तरफ से घिर चुका है जो आप कह रही थी और जबर दस्थ हमले हो रहे है और निलू ऐसा कहा जा रहा है कि अभी देखिये गाजा से हमास ने जो है वो काफी सारे रोकेट्स और ड्रोन से भी जो है इसराइल पर हमला किया है और इसी बीच में एक T90 मिजाइल है यह कहते है कि T90 मिजाइल जो है उसी तरह एक बड़ी गौर करने वाली बात है कि जो पिछला हमला हिजबुला की तरफ से हुआ इसराइल पर बताया जा रहा है कि करीब 12 ठिकाने ऐसे थे जहां पर करीब 300 से जादा रोकेट्स जो है वो है हिजबुला की तरफ से फायर किये गए उसमें दो एयर बेस को बह इन तरह बतायक किया गया, इनको जब निशना बनाया गया इनकी हत्या की गई. तो इसे का रही पर ही बुद भात है वें दो को आप है कि प्लान तयार हो रहा था था ए पो कि जड़त मैं तो एब शिफिते आप कि यहों कि कहा इस्पा बनानी है। कहा पर इस्चन करना हुआ है। झीड़ों को चीफ में एक जारी जा गया गया थोग है हुआ ही। और उसमें नस्रल्ला ने ये कहा है कि जो फुआज शुक्र थे अच्छा इस वीडियो की खास बात ये है कि इसमें नस्रल्ला के बगल में जो है वो फुआज शुक्र जो है उनके जो कमांडर थे जो मारे गए उनकी फोटो भी लगी होई थी और नस्रल्ला ने इसमें कहा कि बदला तो हमें लेना ही था और पूरे इलाके में जो समिकरण है वो बनाए रखना बहुत जरूरी था ऐसा ना हो कि इसराइल जो है उसको डॉमिनेट करने लगे इसलिए यह जवाब देना जरूरी था और हमने नसर ला हमने जो फूआज शुकर का बदला ले लिया इस तरह का वीडियो जो है इसलिए बदला लेने की बात हिजबुल्लाह हमास सभी की तरफ से की जा रही है लेकिन अगर इसरे रहाइशे लाकों से किया जा रहा है उनका कहना है कि रहाइशे लाकों में अस्वतार स्कूलों के पीछे चिफ कर यह सब को छोड़ा है हम नहीं चाहते कि वहां के लोग मारे जाए लेकिन हम भी अपने आपको प्रोटक्ट करना चाहते हैं और कहीं ना कहीं हमारी कोशिश कि अगर हमें आप दुखसान पहुचाएंगे तो हम भी आपको बख्षेंगे लिए इस्राइल ने भी देखिए हिजबुल्ला के जो रॉकेट्स अटैक हुए उसके बाद जो है इस्रेल ने भी बहुत जबर्दस पलटबार किया है और दो जगे इस समय इस्राइल का ग्रा जो है इस्राइल की ग्राउंड फोर्स जो है वो अंदर गुसी है और टैंक से भी हमले किये गए है तो जब इस्राइल की ग्राउंड फोर्स अंदर दाखिल हुई है क्योंकि अब ही हमने देखा कि जब इस्रेल की तरफ से पहले हिजबुल्ला ने हमला कि अरववार को दे इस तरह के हमले हुए फिर इस्रेल ने अपनी तरह से पूरे दंखं के साथ हमला किया है अब इसराइल की फोर्सेज यह कह रही है और सरकार यह कह रही है कि अगर हमें जरुवत पड़ी तो हम लेबनन के अंदर तक दाकिल हो जाएंगा हमारी फोर्सेज दाकिल हो जाएंगा इस तरह कि धंकी भी नेतन गाउू की तरफ सी तरफ से गई है? तो देखिए ये जो हिजबुल्ला ने अटाइक किया उसका जबर्दस पलट वार इसराइल की तरफ से किया गया है अब लेकिन देखना ये है कि अगले 24 गंटे में इनकी तरफ से किस तरह से बात आगे बढ़ती है अचा नीलू एक बड़ी गौर करने वाली बात ये भी है ये जैसा हमने बताया कि चार तरफ से इसराइल घिरा हुआ है और ये चारो तो लड़ी रहे है इसके अलावा एक बहुत चौकाने वाली खबर आई है और वह खबर य जो हमें हिए फ़स से प्रेओ के पास तहुचे हैं इसने काफी सारे सारे ट्रोन प्रеспाव करेते ध्यु शुथ थैरनी के लाद ये रिच्छाइक रोड़ não सर educated का बडर है बलकि ये समाल तो हमेशनी तो हमें है और Hezbollah को यह रोकेट्स प्रोवाइट किया रहे है अच्छा एक गौर करने वाली बात निलू यह भी है कि आप देखें कि पिछले कुछ समय में आज कर देखें कि यह सुसाइड ड्रोन जो है बहुत जादा इनका इस्तमाल होता है इस युद्ध में खासों मिडिल इस्ट के जो हला इस वक्त उसमें ड्रोन की भूमी का महुत जादा है अच्छा यह भी है कि हथियार भी हमने रेखा है नहीं नहीं तरीके से अलग अलग ज यहां पर हथियारों का प्रदर्शन भी जबरदस्त तरीके से आपके पास अगर यह हथियार है तो मेरे पास यह हथियार है इसकी होड भी यहां पर देखने को मिलिया है और एक से बढ़कर एक हथियार यहां पर डिस्प्ले किये गए एक तरह से कहने जिसका आप जिकर कर वो F-35I प्लेन है यह अमेरिका की तरफ से जो है इस्रेयल को यह फाइटर प्लेन्स दिये गए है और जो अभी हिजबुल्ला पर अटैक हुआ लिबनन के अंदर उसमें कहा बताया जा रहा है कि 100 से जादा F-35 प्लेन्स का इस्तमाल किया गया और यह प्लेन्स की खास बात यह प्लेन्स का इस्रेयल की तरफ से लिए गया जिसमें इस लिबनन पे हमले के दौरान एक F-35I जो फाइटर जेट है इसकी हावा में रिफ्यूलिंग की गई हावा में इसमें जो है ओल फ्यूल डालाया तो अब देखिए यह असल में इसकी जरूवत नहीं थी लिए लिए ल इसरेयल पे हमला करेंगे और बदले में आप बच जाएंगे तो ऐसा नहीं है तो यह एक मैंटल गेम भी पूरे इलाके में चल रहा है कि कौन किसके पास कितने ज्यादा हथियार है कौन कितना एडवान्स है तो यह एक मैसेस ता एक वीडियो ता जो इसरेयल की तरफ से रि नौर्थ कोरिया, रूस, इरान जो है वो हमास को प्रोवाइड कर रहा है तो यह एक जो है इसरेयल के लिए पूरे इलाके में अवर ओल दिक्कत का सबब बने हुए है और दूसरी एक बड़ी चीज यह है कि यह कहा जा रहा है कि एरान ने अपनी प्रोक्सी जितनी है हुती हमास, हिजबुला, इनको फ्री हंट दे दिया है यह एक खबर आई है कि पिछले कुछ समय से यह था कि एसा का जा रहा है इरान यह चाहरा था कि थोड़ा सा आप समय ले और उसके बाद फिर हमला हो इसरेयल पे लेकिन अब ऐसा बताय जा रहा है कि फुआज शुक्र की जो बड़े पैमाने पर हमला जो हुआ बिलकुल तो वार पलटवार का दौर लगातार इसराइल, हिजबुला, हूती, हमास इन सब के बीच जारी है अब ये जो युद्ध की जो इस्तिती बनी हुए वो किस तरफ आगे बढ़ती है किस तरह से किसको कितना नुकसान पहुंचत हुआ है